कैसे आप सभी आज हम बात करेंगे projections के बारे में लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था symmetry के बारे में symmetry elements के बारे में अगर आपने वीडियो नहीं देखा है उपर दिये होगे link में आप click करके उस वीडियो को देख सकते हैं वेरी इंपोर्डेंट है वीडिया ओप्टिकली एक्टिव कंपाउंड को चेक करने के लिए वो वीडियो तो अगर आप में नहीं देखा है तो आप उसको पढ़ सकते हैं तो projection के वादे में पहने से पहले मैंने आपको कुछ information उस वीडियो में भी दे रखी है कि मैंने उसमें आपको 2D form बना के दिखाया था और 3D form बना के दिखाया था वैसी projections होते हैं दिखाने के लिए 2D form और 3D form के वर एक projection जो होता है जिसका नाम फिसर projection है जिसके बादे मैं अभी आपको बताऊँगा वो के वर 2D में होता है बाके 3D जो होते हैं वो आपके 3D में होते हैं और questions 3D projections में पूछे जाते हैं आपको उसको solve करने के लिए इन projections की जरूरत जरूर पढ़ने वाली है तो आईए देखते हैं projections के बारे में कि प्रेले हम देखेंगे प्रिशर और उसके बाद नियूमें और उसके बाद स्टार्टिन के तरीन है यह एक दो तीन यह बैली इंप्रेंट है यह 2D में होता है यह 3D में होता है यह भी आपका 3D में होता है और यह भी आपका 3D मूंता है तो हम डिसकर्स करेंगे कुछ चीज़ों को यहां पर मैं केवल इस वीडियो के अंदे इन प्रोजेक्शन को बना के दिखाऊंगा और इनकी कनफर्ट मर्ज होते हैं प्रोजेक्शन के उसको मैं नेक्स वीडियो के कवर करूंगा तो केवल मैं क इसको बात कर लेता हूं और मैं यहां पर काईदल कंपाउंस लेके इसको बताऊंगा आपको CS3, BR, H, CL, H और CS3 यह 2D form है और जैसा कि आप जानते हैं कारबन 2D में एक्जिस्ट नहीं करता है 3D form में एक्जिस्ट करता है और हर एक एंगल 109.5 डिगरी का होता है और मिथेन गिंदर जैसा आप देख सकते हैं इसमें 6, 109.5 डिगरी का एंगल और 109.28 मिनट का एंगल है 6 है 1, 2, 3, 4, 4, 5 और 6 6 एंगल होते हैं पीटा चीज जान लखेगा और 3D आपको confirmation projection दानना बहुत important है कुर्शन बहुत कुझे जाते हैं लोगों confusion बहुत होती है तो अगर आपको नहीं आएगा तो आपकी rank बहुत ज़्यादा रिफर करेगी विचीज जानना बहुत important है ठीक है और मैंने काईदल कारवन के बादे में information भी कि लास्ट वीडियो में रखी थी तो देखा है वो देख लीजे जो नहीं देखा वो वीडियो देख लीजे पहले इसको पढ़ें क्योंकि सिस्टेमाटिक फॉर्म से चलेंगे बिटा तो पढ़ने में आपको एजी भी लगेगा और समझ में भी आईगा आप ब्रेक कर करक जाल है कैसा कारभन करें यह आपका सब्सक्ति और इसका रियी scarf everyone लमन नघन के लिए मैं और चिंगाल नहीं सकता और इसको दिखा जरू सकता हूं ठीक है अब जना गौर से देखिए मैं मान लेता हूं यह कुछ ऐसे बना हुआ है कि कुछ ऐसे बना हुआ है तो मैंने लाश वीडियो के अंदर भी डिसकस किया था कि जद भी आप इसको 3D में करेंगे, तो प्रोजेक्शन आपका फिशर, जो भी चीजें आपकी और जिंटल प्लेन में होगी, वो टूवर्स दा वीवर होगी, देखे मैंने इसको बोर्ड बनाया है, आपकी तरफ आते हुए, और जो भी वाइडिकल प्लेन में होगी, वो अवे फ्रॉम दा वीवर होगी, तो यह चीज ध्यान रखेगा, जैसा कि यह भी शोगर दा है, ठीक है, इसको बियार को फोला सब बढ़ा कर देता हूँ, साइस की सासर ना देता हूँ, ठीक है, तो यहां के चीज देखे, कि यह आपका सिरस्ती सिरस्ती पीछे कि तरफ अवे प्रॉम देवर यह दोनों आपकी तरफ आते हुए, यह दोनों आपकी तरफ आती हो और यह आपकी कार्बन चेन, यह कार्बन और यह कार्बन आपका कानिल कार्बन, ठीक है, तो अगर मैं इसको 3D में करता हूँ, तो हमेशा ध्यान रखेगा कि 2D से जब भी 3D जाए, न्यूमेन का करेंगे, तो मैं फबी भी आप 2D से 3D में जाए, तो ऊपर वाले कार्बन को ही नीचे लाना है, क्योंकि आपको Y बनाना है, और Y बनाने के बाद आपको न्यूमन पोजेक्शन का एकलिस कंपरमर मिल जाता है, तो एक बाद आप खुछ सोचे कि कैसे बनाएंगे इसको फिर कि मैंने उपर वाले को आधा यहां से पोड कर दिया जहां से मैं लाइंड वागर रहा हूं पोड कर नीचे लिया और मैंने इसका गंफर्मर बनाया एक लिस्ट मैं केवल एक अंपर मर्ण बनाऊंगा फिर इंफर्मर के बाले इंफोर्मेशन दोंगा ठीक है यह बियार हो गय यह आप का में तिस्त्री हो गया जोड़ा करता हूं बेटा कारबन फॉड़ा लग से मार्कर से बना देता हूं तो यह आपका है चो गया यह आपका सी आपको इस वे सब्सक्राइब मैं थोड़ा सालक माला देखें कर लोग कर लेक डिगे लिए लिगशन आफ़्ान बेटा में कैवल आपको बता रहा हूं कैसे होता जाएगा कि बात आएगी तो मैं इसका पॉजेशन बता रिया अब इसी का इकलिस कंफर्मार में फ्लाइंग में कंवर्ट करके रिखाऊंगा कुछ नहीं करना विटा आपको जो यह बना हुआ है झाल जो रत आप और है कि इसको और थे बना हुआ है इसको केवर आप आयहसे रूटेट कर दिए राट-ंदि एड करूना तो आप देख रहे हैं बीयां और उक यह पीछे हो गया सब्सक्राइब करने वाला हूं कि अगर आप एक बढ़ाना आपको आजाएगा बढ़ा तो दूसरा नाने में आपको कोई निकत नहीं होगे तो चीजे रहां दखेगा कि अधिया चली मैसे ले लेता हूं और पूलेल को मैं इससे ये फाइन करता हूं हूं झूल्ट सब्सक्राइब पारे में अगर आपको पास इंफॉर्मेशन है सफिशेंड है या पूछा नहीं जाता है तो आपके पास आंसर होना चाहिए यस यह भी मुझे आता है तो इस चीज को बनाए दिख लेते हैं इसको आ गया है तो अब यह इसको अराम से इसको ऐसे बनाता है और इसके बाद अब यह बोल्ड डेश पॉर्म में नहीं जाता है यह वह ऐसे बना दिया जाता है यहां बियार लगा देता हूं ठीक है यह एच और प्लोरीं हमारा ग्रीन से था ग्रीन से उस्षण नहीं तो राइट वाला वह राइट शाइक पर लेग दीजें और पीछे जा रहा हूं तो पीछे डैस वाला वाला अभी फॉर्म देविवा और बोल्ड वाला वाला टूट शर्वी ठीक है तो बनाए घ्रृट्पर घंट साइब जाने और इसको मैंने उसे बना के आपको दिखाया तो यह ज्यान देकका मैंने केवल एक इसके इंदर बनाया और केवलों केवल के बारे में बताया किया कोजेक्शिंस क्यासे गए हैंगे तो मैं अब ही पोजेक्शिंस के बारे में आपको information दीए और सारे के सारे एक्लिप्स है यहां से लिकर यह भी इक्लिप्स और यह फ्यूप धियान रखेगा कि आप अगर 2D से 3D में जा रहे हैं और 2D से आप 2-D में जा रहे हैं तो आप eclips confirmr के थूझाएंगे एक्लिफs confirmr पी थूझाएंगे वह भी किसके न्यूमें के अगर आपको न्यूमें आगे तो बागी सम्निकाल देंगे आप न्यूमें के और ध्यान रखेएगा एकलिस कंफर्मर अगर यह बोन सकता है तो कुछ लोगों दिमाग में यह होगा सरब आपने वाई बना दिया वुल्टा वाई भी दे बना के एकलिस बना सकते थ्यान लखेगा त्यूंहीं होता अब कि यह बोल्ड फॉर्म में जाता है और यह जाते हैं इसके बारे में इंपॉर्मेशन मिलेगी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एंड इस लाइक में प्लीज लाइक और सब्सक्राइब